दोस्तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे आप TradingView platform पे धन को यूज करते हुए एक watchlist create कर सकते हैं watchlist create करने का फायदा यह हो जाते हैं कि आप सभी shares को track नहीं करना चाते हैं तो अगर आप किनी specific shares को track करना चाते हैं watchlist create की है उसमें add कीजिए और आप उन shares को अराम से track कर पाएंगे तो चलिए दोस्तो देख लेते हैं यह वीडियो तो दोस्तो यहाँ पर मैंने धन के थुरू TradingView platform यहाँ पर open कर लिया है लेकिन जो आपको trading view का chart pattern है वो यहाँ पर आप सारा देख पाएंगे अगर अभी तक आपने धन के app डाउनलोड नहीं की है तो link description में आप जाकर कर सकते हैं अब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप बड़ी असानी से एक watchlist create कर सकते हैं trading view platform पे जाकर तो यहाँ पर दोस्तो अगर आप देखेंगे right में आएंगे तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे आपके पास अलग-अलग options आ रहे हैं जिसमें से एक option यहाँ पर create new list का option आ रहा है इस पर अगर आप click करेंगे यहाँ पर आपको अपनी list का नाम देना है तो माल लीजिए आप blue chip stocks को यहाँ पर watchlist बनाना चाते हैं तो blue chip stocks की watchlist बना के आपने यहाँ पर add कर ली अब माल लीजिए आपको इसमें add करने है stocks तो बड़ी असानी से आप यहाँ पर stocks को add कर सकते है plus के sign पर यहाँ पर click करना है जिस भी stock को आप track करना चाते हैं मालनीजे Reliance Industries को आप track करना चाते हैं तो इसको आप यहाँ पर add कर सकते हैं तो Reliance Industries आपकी watch list में यहाँ पर add हो जाएगा यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो TCS पे हाँ पर बड़ी असानी से क्लिक करके आप एड़ कर सकते हैं Infosys को एड़ कर लेते हैं Infosys भी एड़ हो गया SDFC Bank को एड़ कर लेते हैं तो आप बड़ी असानी से आप देखेंगे उनको regularly track कर सकते हैं उनकी performance और जब वो आपकी price पे आएगा तो आप उसको add कर सकते हैं separate video मैंने बनाई है कि कैसे आप price alert वगरा लगा सकते हैं वो videos भी आप जरूर देखिएगा मेरी तरफ से दोस्तो बस इतना ही धन्यवाद